हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज की वीडियो में भाई बात करेंगे एक ऐसी गाड़ी के बारे में जिसने वाकई में लॉन्च होते ही तहलका मचा दिया था। लोगों को ये बता दिया था कि इतने कम पैसे में भी गाड़ी आ सकती है और गाड़ी क्या फुल feature लोडेड गाड़ी आप इसको कह सकते हैं। Base model magnite का आप लोगों के सामने है और जो इसकी शुरुआती कीमत थी वो थी चार लाख निन्यानवे हज़ार रुपये एक शोरूम और ये गाड़ी ऑन रोड पड़ जाती थी भाई पाँच लाख साठ हज़ार तक। तो साढ़े पाँच पाँच साठ में क्या मिलता है यार। लेकिन इस गाड़ी को देख के जो फील आती थी कि निसान ने ये क्या कर दिया है, कैसी कमाल गाड़ी बना दी है और इस गाड़ी ने बाकी कार मेकर्स की जो नींद है वो हराम कर दी थी कि यार जब निसान अपनी गाड़ी में इतने सारे फीचर्स के साथ में इतने सस्ते में गाड़ी दे सकता है तो और कार मेकर्स क्यों नहीं दे सकते। ये सवाल सब लोगों के मन में था और बहुत सारे भाइयों ने ताबड़तोड़ इस गाड़ी की बुकिंग करा दी थी। लेकिन कहीं ना कहीं एक छोटी सी दिक्कत ज़रूर हुई लोगों के लिए जिन्होंने कि base model बुक कराया, लेकिन उनको डिलीवरी बहुत दिनों तक निसान ने नहीं दी और उन्होंने कैंसिल भी बहुत सारे भाइयों ने करा दिया इस गाड़ी को। लेकिन जिसने इस गाड़ी का वेट किया, यानी कि सब्र रखा और इस गाड़ी की बुकिंग कैंसिल नहीं कराई, उनको भाई चार लाख निन्यानवे हज़ार में ही ये गाड़ी मिली। और ये भाई भी, असलम भाई भी उनमें से ही एक है जिनको कि इस गाड़ी की डिलीवरी मिली है केवल चार लाख निन्यानवे हज़ार रुपये एक शोरूम में और लगभग पाँच साठ में ये गाड़ी उनको ऑन रोड पड़ चुकी है। तो भाई magnite कमाल की गाड़ी है। आप लोग भी अगर आज की डेट में magnite खरीदना चाहते हैं तो आसानी से खरीद सकते हैं, क्योंकि feature loaded गाड़ी है, अच्छी गाड़ी है और अब तो साल भर से ऊपर हो गया इस गाड़ी को मार्केट में। कोई ऐसी दिक्कतें हम लोगों के सामने भी नहीं सुनने में आई है कि यार magnite में ये दिक्कत है, वो दिक्कत है। तो भाई बढ़िया गाड़ी आप लोगों के लिए साबित हो सकती है। और magnite के बेस वेरिएंट में जितने फीचर्स आपको मिलते हैं, अब से पहले किसी भी गाड़ी के बेस वेरिएंट में जो कि इस रेंज की गाड़ी हो, भाई हमने तो बिल्कुल नहीं देखे थे। क्रोम फिनिश के साथ में फ्रंट ग्रिल मिलती है जो कि लुक ज़बरदस्त इस गाड़ी में देती है यार। स्लीक डिज़ाइन के साथ में जो हेडलैम्प्स हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं। एलईडी डीआरएल्स नहीं दिए गए हैं इस वेरिएंट में, लेकिन फिर भी वहाँ पे क्रोम फिनिश का ऐसा यूज़ किया गया है जो कि और ज़्यादा लुक को एनहेंस कर देता है। फोग लैंप भी इस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। तो भाई वैसे भी फ्रंट से लुक देखने पे आप ये नहीं कह सकते कि ये बेस वेरिएंट है। ज़बरदस्त लुक है, क्रोम फिनिश का काफ़ी अच्छा यूज़ यहाँ पे किया गया है। साइड प्रोफाइल आप यहाँ पे देख सकते हैं। साइड में अगर बात करें तो 16 इंच के स्टील रिम के साथ में आपको टायर्स मिलते हैं। पहली गाड़ी होगी जो कि base model से 16 इंच के टायर्स देती है, तो उस हिसाब से जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी भाई आपको 205 mm की इस गाड़ी में मिलती है। ब्लैक कलर की जो क्लैडिंग है वो आपको ऑल अराउंड द कार देखने को मिलती है, जो कि देखने में अच्छी लगती है। लेकिन भाई पॉलिश वगैरह आपको इस पर लगाते रहना पड़ता है, क्योंकि टाइम टू टाइम ये थोड़ी सी सफ़ेद ज़रूर होती जाती है।
एबीएस और ईबीडी के साथ में रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स दिए गए हैं, तो ब्रेकिंग भी अच्छी खासी गाड़ी में भाई आपको मिल जाती है। जो टर्न इंडिकेटर्स हैं वो फेंडर पे दिए गए हैं और उसके ऊपर जो magnite की बैजिंग है वो भी थोड़ी सी अच्छी यहाँ पे देखने में लगती है। ब्लैक कलर के साथ में ओ आर वी एम्स दिए गए हैं, लेकिन इन ओ आर वी एम्स को भाई आप अंदर से ही एडजस्ट कर सकते हैं। जो नोब है वो यहाँ पे दी गई है। ए, बी और सी तीनों ही पिलर्स आपको ब्लैकआउट किए हुए मिलते हैं गाड़ी में। रूफ रेल्स भी आपको इंटीग्रेटेड मिल जाती है। तो यार base model में मतलब क्या कुछ नहीं दे दिया कंपनी ने। बॉडी कलर में ही डोर हैंडल्स आपको मिलते हैं। रियर स्पॉइलर यहाँ पे आपको दिया गया है और जो टोटल रियर लुक है वो यहाँ से आप देख सकते हैं कि एसयूवी से कम गाड़ी नहीं लगती है। और जो गाड़ी का साइज़ है वो भी उसी हिसाब से दिया गया है कि सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी के जैसी ही आपको गाड़ी लगती है। फ्रंट लुक भी ज़बरदस्त है और साथ ही साथ जो रियर लुक है वो भी भाई इस गाड़ी में ज़बरदस्त लगती है, क्योंकि बहुत सारी गाड़ियां हैं मार्केट में जिनकी फ्रंट लुक अच्छी है तो रियर नहीं है, रियर से अच्छी लगती है तो फ्रंट लुक नहीं है। लेकिन इस गाड़ी में फ्रंट और रियर दोनों ही जो लुक है भाई कमाल की है, गजब है। पीछे आपको स्पॉइलर मिलता है, काफ़ी स्टाइलिश स्पॉइलर यहाँ पे दिया गया है। रियर वाइपर और जो रियर डिफोगर्स हैं वो भी भाई गाड़ी में मिल जाते हैं। तो बेस वेरिएंट में यार इतने फीचर मतलब मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखे इस रेंज की गाड़ी में। लेकिन nissan magnite ने जो कीर्तिमान स्थापित किया था कि गाड़ियां इस रेंज की भी आ सकती है और इतने फीचर के साथ में गाड़ी मिल सकती है इतने कम प्राइस में, वो भाई nissan magnite ने ही हम इंडियंस को सिखा दिया है, बता दिया है। पीछे की अगर बात करें तो पीछे जो लोअर बम्पर है वो ब्लैक कलर में ही मिलता है। सिल्वर कलर का जो डिफ्यूजर है वो आपको एक्सल वेरिएंट से मिलना शुरू होता है। रिफ्लेक्टर वगैरह दिए गए नीचे और जो पार्किंग सेंसर है वो भाई बम्पर पे ही प्लेस किए गए हैं। तो ओवरऑल जो रियर लुक है वो भाई ज़बरदस्त इस गाड़ी की लगती है। और चार लाख निन्यानवे हज़ार में यार क्या ही मिलता है जो कि इस गाड़ी में आपको मिल रहा है। कोई भी गाड़ी शायद इस गाड़ी की बराबरी नहीं कर सकती थी उस प्राइस पॉइंट पे। और आज के करंट डेट की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो magnite xe यानी कि base model का जो एक शोरूम प्राइस है वो हो चुका है पाँच लाख छिहत्तर हज़ार रुपये। और ये गाड़ी आपको ऑन रोड पड़ती है लगभग साढ़े छः लाख रुपए की। तो साढ़े छः लाख रुपए में भी जितने फीचर इस गाड़ी के बेस वेरिएंट में दिए गए हैं शायद ही किसी और गाड़ी में आपको मिल सकते हैं। चारों ही पावर विंडोज़ यहाँ पे मिल जाती है, डुअल टोन का इंटीरियर मिलता है, एसी वेंट वगैरह पे भी भाई सिल्वर फिनिश का यूज़ किया गया है। ड्राइवर सीट की जो हाइट है उसको आप एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, फैब्रिक में ही जो सीट्स हैं वो आपको मिलती है, लेकिन एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको फ्रंट सीट के ऊपर यहाँ मिलते हैं। और सिल्वर फिनिश के साथ में जो स्टीयरिंग है वो आपको मिलता है D shape steering, dual airbag के साथ में ये गाड़ी आती है। स्टीरियो आपको नहीं मिलता है, वो आपको भाई एक्स्ट्रा पैसे देकर लगवाना पड़ता है। मैनुअल एसी और हीटर दोनों ही यहाँ पे दिए गए हैं, बारह वोल्ट का एसेसरी आउटलेट भी दिया गया है।
फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में ये गाड़ी आती है और जो इंटीरियर डैशबोर्ड की या जो सेंटर कंसोल की लुक है भाई बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त लुक आपको इस गाड़ी में मिलती है। तो मुझे तो magnite का जो base model है भाई काफ़ी पसंद आता है, कम बजट में आप ले सकते हैं। डिजिटल क्लस्टर मीटर आपको इस गाड़ी में मिल जाता है। तो बेस वेरिएंट के हिसाब से कुछ ज़्यादा ही फीचर्स यार यहाँ पे दे दिए गए हैं और शायद इसी वजह से कहीं ना कहीं जो डिलीवरी है लोगों को वो नहीं मिल पाई थी शुरू शुरू में, क्योंकि निसान की तरफ से जो टॉप मॉडल वगैरह हैं वो ज़्यादा बेचे गए थे। इस गाड़ी में आपको ये ज़रूर है कि सेंटर लॉकिंग नहीं मिलती है, एक एक करके सारे दरवाज़ों को लॉक या अनलॉक आप कर सकते हैं। एक दरवाजे से सारे दरवाजे लॉक अनलॉक नहीं होते हैं। पीछे भी जो पावर विंडो का कंट्रोल है, डुअल टोन में दरवाजे पे इंटीरियर है वो दिया गया है। और जो सीट्स हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि काफ़ी कंफर्टेबल सिटिंग आपको मिलती है और पीछे वाली सीट पे भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट इस बेस वेरिएंट में आपको मिलते हैं। रियर पार्सल ट्रे भाई इस गाड़ी में नहीं दी गई है। तो ओवरऑल बैठने के हिसाब से बढ़िया गाड़ी है। सेंटर आर्मरेस्ट या जो कप होल्डर्स हैं रियर में वो भाई आपको नहीं मिलते हैं। तो उस हिसाब से भी जब ये base model है इतने कम पैसे की कीमत में था भाई, बहुत ही ज़बरदस्त और हिट गाड़ी ये थी। अब बात करते हैं बूट की, तो यार एक और कमाल फीचर है कि रिक्वेस्टिंग सेंसर के साथ में आपको जो बूट का दरवाज़ा है वो दिया गया है इस गाड़ी में। तो इस गाड़ी में जो बूट स्पेस मिलता है वो भी आपको मिलता है 336 लीटर्स का, यानी कि अपने आप में काफ़ी बड़ा बूट स्पेस आप यहाँ पे कह सकते हैं। इंजन की बात करें तो इस गाड़ी में नौ सौ निन्यानवे सीसी, इकहत्तर बी एच पी, छियानवे एन एम टॉर्क और 19 किलोमीटर पर लीटर के माइलेज के साथ में three cylinder natural aspirated petrol engine use किया गया है, जो कि इकहत्तर बी एच पी की जो पावर है वो देता है और उस हिसाब से गाड़ी को ठीक-ठाक पावर मिल जाती है अगर आप नॉर्मल ड्राइव करते हैं तो भाई बढ़िया गाड़ी है। और आप लोग अगर आज की डेट में भी साढ़े छः लाख रुपए इन्वेस्ट करके बढ़िया स्पेसियस अच्छी लुकिंग के साथ में अच्छे फीचर के साथ में गाड़ी चाहते हैं तो भाई nissan magnite को आसानी से ले सकते हैं। फोर स्टार की जो रेटिंग है वो एशियन एनकैप में इस गाड़ी ने हासिल कर रखी है, तो उस तरीके से आप सेफ कार भी इस गाड़ी को कह सकते हैं। तो भाई यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।